हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम स्टडी करेंगे package के ऊपर और इस वीडियो सीरीज़ में हम सीखेंगे कि अगर हमारे पास कोई package है और उस package के अंदर कुछ क्लासेस हैं तो उन सभी क्लासेस को हम किसी दूसरे प्रोग्राम के अंदर कैसे एक्सेस कर पाएंगे, है ना। इस वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट सीखेंगे इस पॉइंट को और लास्ट में हम एक प्रोग्राम करके देखेंगे और उस प्रोग्राम को कंप्यूटर मशीन पर चला करके देखेंगे। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यू रखते रहिए। तो हम स्टडी करना अब स्टार्ट करते हैं। एसेसिंग package का मतलब हुआ कि how to access class from user defined package. आपको मालूम है कि package जो होते हैं java के अंदर दो टाइप के होते हैं, एक तो प्री डिफाइंड package और एक होते हैं user defined package. Pre defined package वो होते हैं जो कि java डेवलपर के द्वारा ऑलरेडी बना बनाया दिया हुआ है, बस उसे हमें स्टडी करना है, फिर उस package के बारे में समझना है, क्लासेस के बारे में समझना है और फिर उसके अंदर जो क्लासेस हैं कौन सी क्लासेस कहाँ यूज होगी उस के बारे में समझना है, फिर हम प्रोग्राम को डेवलप करते हैं। तो वह तो हमारा हो, हमारा होता है प्री डिफाइंड package के अंदर। लेकिन यूजर डिफाइंड package के अंदर हम जब क्लासेस बनाते हैं अपने package के अंदर तो उसमें जो क्लासेस होते हैं उनको हम कैसे एक्सेस कर पाए, ये चीज़ें हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो there are two type of way to access class from package. Package से बाहर किसी क्लास को यूज करने के लिए, मतलब कि एक्सेस करने के लिए किसी थर्ड प्रोग्राम में हमारे पास दो वेज आता है। पहला आता है फुली क्वालिफाई नेम और दूसरा आता है इंपोर्ट स्टेटमेंट, है ना। फुली क्वालिफाई नेम पहले हम इसमें स्टडी करेंगे, उसके बाद हम स्टडी करेंगे इंपोर्ट स्टेटमेंट। देखते हैं फुली क्वालिफाई नेम का मतलब क्या होता है। In that case we have to specify package name along with the class name for accessing a particular class from the package is called fully qualified name. Fully qualified name का मतलब हुआ कि अगर आपके पास कोई package है और उस package के अंदर कुछ क्लासेस हैं तो उन क्लासेस को एक्सेस करने के लिए आपको package के साथ क्लास का नाम लिख करके यूज पर यूज करना है अपने किसी थर्ड प्रोग्राम के ऊपर, तो वह बनता है आपका fully qualify name. Fully qualify name का सिंपल मतलब है कि आप package के साथ क्लास का नाम लिख करके क्लास को एक्सेस करेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं समझाता हूँ। जैसे सेंटेक्स ये है, सेंटेक्स में package का नाम होगा, डॉट होगा, उसके बाद क्लास का नाम होगा, फिर ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं तो ऑब्जेक्ट बनेगा न्यू, और फिर यहाँ पे होगा package का नेम डॉट क्लास होगा, है ना। तो ये आपका बनता है फुली क्वालिफाई नेम का जो ये है इसका सेंटेक्स। इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। एग्जाम्पल है create a user defined package and access the class from package using fully qualified name. सबसे पहले आपको एक package क्रिएट करना है, package के अंदर एक क्लास रखना है और उस क्लास को आपको किसी थर्ड प्रोग्राम के अंदर एक्सेस करना है और उसको एक्सेस करना है फुली क्वालिफाई नेम का कंसेप्ट का यूज करके, फुली क्वालिफाई नेम, है ना। तो कैसे इस प्रोग्राम को हम बनाएंगे, सबसे पहले तो हम एक package कीवर्ड लिखेंगे और package का नाम लिखेंगे जो कि हम क्लास इसमें रखेंगे। टेस्ट हमने क्लास रखा, क्लास को बना दिया पब्लिक, क्लास का हमने एक कंस्ट्रक्टर बनाया डिफ़ॉल्ट, इसके अंदर हमने हेलो मैसेज रखा। ठीक है, package का मैं ऑलरेडी ट्यूटोरियल अपलोड कर चुका हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें मैं package का इंट्रोडक्शन, package का टाइप, package बनाते कैसे हैं, ये सभी चीज़ें मैं वहाँ पे ऑलरेडी समझा चुका हूँ वीडियो के अंदर। तो package के बारे में अगर पूरा डिटेल्स में आपको स्टडी करना है तो आपको पहले वाला जो मेरा वीडियो है उसको आपको एक बार विजिट करना पड़ेगा, तब थोड़ा आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे, है ना। तो अब पॉइंट पे आते हैं। तो होगा ये कि हम सब फुल package बनाने के लिए सबसे पहले इस नाम से हम एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं अपने डेस्कटॉप लोकेशन पे ऊपर। डेस्कटॉप पे अगर नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप किसी ड्राइव के अंदर बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। package के अंदर जो क्लासेस होते हैं, ये जैसे टेस्ट है, पब्लिक है, इसके नाम से हम फाइल को सेव करेंगे टेस्ट डॉट java. package को कंपाइल करके छोड़ देंगे। package को जैसे कंपाइल करेंगे तो टेस्ट डॉट क्लास फाइल हमें मिल जाएगा, जैसे इस क्लास का, है ना। package के कंपाइल कैसे करते हैं आपको मालूम है, जैसे हम किसी नॉर्मल क्लास को कंपाइल करते हैं वैसे ही हम कंपाइल करेंगे। ठीक है, तो हमारा ये package बना जो कि डेस्कटॉप लोकेशन पे है और इसके अंदर जा टेस्ट डॉट java एक क्लास java का कोड है और इसके अंदर डॉट क्लास फाइल है। तो हमारा ये तो package का काम अब यहाँ पे फिनिश हुआ, है ना। अब हम एक थर्ड दूसरा प्रोग्राम बनाएंगे, एक नया प्रोग्राम क्रिएट करेंगे। फिर देखो हमने एक क्लास बनाया मैन, इसके अंदर पब्लिक स्टैटिक वॉइड मैन लिखा, स्ट्रिंग एरे आर्गुमेंट पास किया। देखो यहाँ से बॉडी स्टार्ट हुआ, फिर यहाँ से बॉडी क्लोज हुआ मेन मेथड का। इसके अंदर देखो ये हमने जो स्टेटमेंट लिखा इसी को बोलते हैं फुल्ली क्वालिफाई नेम कॉन्सेप्ट। कैसे, देखो यहाँ पे package का हमने नाम लिखा, डॉट टेस्ट किया। ये जो टेस्ट क्लास है किस package के अंदर है, देखो यहाँ पे ये पी वन package के अंदर है। तो हमने पहले तो पी वन package का नाम लिखा, डॉट लिखा, क्लास का नाम लिखा, फिर ऑब्जेक्ट हम बनाना चाहते हैं इस क्लास को तो हम ऑब्जेक्ट बना देंगे न्यू, फिर हम package का नाम लिखेंगे ये, फिर क्लास का नाम लिखेंगे तो टेस्ट हमने लिखा। तो यह जो आप देख रहे हैं स्टेटमेंट, मतलब कि यह लाइन लिखने का तरीका, इसी को हम बोलते हैं फुली क्वालिफाई नेम, ठीक है। और इसमें देखो package ये रहा जो आपका पी वन है, ये package का नाम है, और टेस्ट जो है आपका क्लास का नाम है, और इसके बीच में हमने डॉट लगाया है, फुल स्टॉप। तो कहने का मतलब हुआ कि जब आप फुली क्वालिफाई नेम यूज करोगे, जैसे आप एक बार यहाँ पे देखो, जैसे ही आप फुली क्वालिफाई नेम यूज करोगे कॉन्सेप्ट, तो यहाँ पे आपको package के नाम के साथ आपको क्लास को एक्सेस करना है। अगर हम किसी प्रोग्राम में package के नाम के साथ हम की package के अंदर क्लासेस को एक्सेस करते हैं तो उस कॉन्सेप्ट को हम फुली क्वालिफाई नेम कॉन्सेप्ट कहते हैं, ठीक है। बात क्लियर समझ में आ रहा है। फुली क्वालिफाई नेम का मतलब यहाँ पे आप एक बार सेंटेक्स पे विजिट करो। सेंटेक्स में है package का नाम डॉट क्लास का नाम ऑब्जेक्ट। ये ऑब्जेक्ट हम बनाना चाह रहे हैं, हम अगर नहीं बनाना चाहते हैं तो नहीं बनाएंगे, कोई बात नहीं है ना। उसके बाद package का नाम, फिर डॉट क्लास। तो यहाँ पे देखो हमने लिखा हुआ है कि नहीं, पहले तो package का नाम लिखा, उसके बाद क्लास का नाम लिखा, फिर यहाँ पे package का नाम लिखा, उसके बाद क्लास का नाम हुआ। तो यह जो हम तरीका यूज कर रहे हैं इसी को हम बोलते हैं fully qualify name concept. I think आपको ये बात बहुत अच्छा से समझ में आ रहा होगा जो मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आप क्या करना है, मेन क्लास को सेव करना है, उसके बाद इसको कंपाइल करना है और रन करना है। तो रन करने पे आपको आउटपुट आएगा हेलो। अब देखो हेलो तो इसमें लिखा हुआ है नहीं, तो हेलो कहाँ से आ गया? हेलो आ रहा है आपका ये जो package के अंदर क्लासेस है, ये इसके अंदर जो डॉट क्लास फाइल है ना, तो इस क्लास फाइल, इस डॉट क्लास फाइल के अंदर मेथड है हमारा, क्या मेथड नहीं, ये कंस्ट्रक्टर का डॉट क्लास फाइल। ठीक, कहने का मतलब हुआ ये जो डॉट क्लास फाइल कहाँ से मिला है, हमारे टेस्ट डॉट java क्लास से मिला है, मतलब कि टेस्ट क्लास से मिला है। टेस्ट क्लास के अंदर देखो बॉडी में क्या लिखा है, कंस्ट्रक्टर के अंदर हेलो लिखा है, लिखा हुआ है ना, तो यही हेलो यहाँ से कॉल हो रहा है। ठीक, और हेलो कॉल होकर के आपको यहाँ पे हेलो मिल रहा है, और आप इस फुली क्वालिफाई नेम की मदद से package के अंदर जो टेस्ट क्लास है उसको आप एक्सेस कर पा रहे हैं। क्लियर है पॉइंट्स? तो इसी कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं फुली क्वालिफाई नेम। अगर package के साथ साथ हम package के अंदर की जो क्लासेस है उसको हम लिख रहे हैं तो हम बोलेंगे फुली क्वालिफाई नेम। एग्जाम के पॉइंट्स ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में ये पूछता है। अब मैं नेक्स्ट एग्जांपल एक करा देता हूँ। एक ये मैं दूसरा आपको एग्जांपल करा रहा हूँ, तो इस एग्जांपल पे भी आपको ध्यान देना है। दूसरा एग्जांपल है कि हमने एक package बनाया जो पी वन है, इसके अंदर भी हमने क्लास टेस्ट रखा, इसके अंदर हमने डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के अंदर हेलो प्रिंट कराया और एक और हमने मेथड बनाया शो नाम का, और इसके अंदर प्रोग्रामर लिखा। ठीक है, अब देखो कंस्ट्रक्टर का बॉडी यहाँ से क्लोज होता है आपका, फिर शो मेथड का जो बॉडी है यहाँ से क्लोज होता है, और फिर आपका टेस्ट क्लास ये यहाँ क्लोज होता है। तो ये अभी जो आपका क्लास है टेस्ट क्लास, ये ये किसके अंदर है, यह package के अंदर है जो कि पी वन है, है ना। तो हम पी वन के नाम से पहले तो एक डेस्कटॉप पे गए, फोल्डर बना लिए, उसके बाद हमने टेस्ट डॉट java फाइल को सेव किया, फाइल को कंपाइल किया, और तो हमें मिला test dot java, test dot class. देखो फाइल को कंपाइल करते हो तो आपको डॉट क्लास फाइल मिलता है, आपको मालूम है ऑलरेडी। और डॉट क्लास फाइल वह फाइल होता है जो कि एक इंटरमीडिएट कोड होता है, जो कि कंपाइलर के द्वारा ये कन्वर्ट करके हमें मिलता है। जो java का सोर्स कोड है उसे कन्वर्ट करके हमें ये मिलता है। ठीक, तो ये डॉट क्लास फाइल आपको मिल गया, और ये एक जावा का फाइल है। ये दोनों फाइल कहाँ पर है, package पी वन के अंदर है। तो अब क्या करेंगे, अब इसको हम एक्सेस करेंगे। इस ये जो पी वन के अंदर जो टेस्ट क्लास है इसको हम package से बाहर एक्सेस करेंगे। देखो यहाँ पे पब्लिक हमने बनाया रखा है सब चीज़ को, एक मतलब कि ये package से बाहर एक्सेस हो जाएगा। तो हम अब एक्सेस करेंगे, है ना। एक्सेस करने के लिए हम क्या करेंगे, एक एक हम क्लास बनाएंगे जो कि मेन क्लास है। ठीक, मेन क्लास के अंदर हम मैन मेथड लिख लेंगे java का, public static void main string array argument, और इस मैन मेथड की बॉडी के अंदर हम ये स्टेटमेंट लिखेंगे। देखो P one dot test O B J new P one dot test, और यहाँ पे कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ। तो हमने टेस्ट क्लास का यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना लिया ओ बी जे, है ना, और O B J dot show method को कॉल करेंगे तो हमें मिलेगा आउटपुट में हेलो और प्रोग्रामर। तो देखो हेलो जो आपका प्रिंट होकर के आ रहा है, यह आ रहा है आपका कंस्ट्रक्टर से। यहाँ से कंस्ट्रक्टर के अंदर देखो ये टेस्ट क्लास का कंस्ट्रक्टर है ना, इसके अंदर हेलो लिखा है ना, तो यहाँ पे जैसे ही हमने ऑब्जेक्ट बनाया तो यहाँ पे कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, तो ये कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ तो कंस्ट्रक्टर के अंदर लिखा हुआ है क्या, यहाँ पे देखो हेलो, तो ये हेलो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट डॉट शो, मतलब कि ऑब्जेक्ट का यूज करके हमने शो मेथड को कॉल किया, और शो मेथड के अंदर देखो लिखा हुआ है प्रोग्रामर, तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा प्रोग्रामर। बात क्लियर समझ में आ रहा है? ओके, तो यहाँ पे देखो इस मेन क्लास के अंदर हमने ये जो आपका क्लास है टेस्ट, ये जो आपका टेस्ट क्लास है ये package के अंदर है, इसको हम अपने मेन क्लास के अंदर यूज कर पा रहे हैं, ठीक है, with the help of fully qualify name. यहाँ पे देखो ये हो रहा है फुली क्वालिफाई नेम, और ये जो हम कभी भी जावा की सोर्स कोड को हम package के बाहर एक्सेस नहीं करते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ डॉट क्लास फाइल को एक्सेस करते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से इंटरनली जो यहाँ पे एक्सेस हो रहा है ना कोड, तो ये डॉट क्लास फाइल हम एक्सेस कर रहे हैं यहाँ पे, ना ही कि ये java का सोर्स कोड, ठीक है। तो हम डॉट क्लास फाइल को यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं, और अगर हमारे java प्रोग्राम का डॉट क्लास फाइल बन जाता है तो हम उस डॉट क्लास फाइल को कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हैं, किसी भी लोकेशन पे आप java का प्रोग्राम लिखते हो, अगर उस डॉट क्लास फाइल को इंपोर्ट कर लेते हो तो वह एक्सेस हो जाता है। ये java का रूल है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक्सेस कर पा रहे हैं टेस्ट डॉट क्लास फाइल को, ठीक है। तो ये कुछ आपका एग्जाम्पल हुआ दो फुली क्वालिफाई नेम का, ठीक है। तो अगर वीडियो के अंदर कुछ दिक्कत है समझने बुझने में, नहीं समझ में आ रहा है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, I will help you. अगर इस वीडियो से आपको जानकारी मिली है वास्तव में तो आप वीडियो को लाइक करें, और वीडियो को शेयर करें और चैनल के ज़रूर सब्सक्राइब करें।
प्रोग्राम को हम समझते हैं। सबसे पहले हमने package बनाया, जिस package का नाम है P1, है ना। इसके अंदर हम टेस्ट नाम का एक क्लास रख दिया। इस टेस्ट क्लास के अंदर हमने एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर बनाया और इसके डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के अंदर हमने हेलो प्रिंट करा दिया, है ना। एक फिर शो मेथड बनाया और इसके अंदर हमने प्रोग्रामर प्रिंट करा दिया, ठीक। और देखो package के अंदर क्लास को, कंस्ट्रक्टर को और मेथड को हमने तीनों को पब्लिक बना रखा है ताकि हम package से बाहर एक्सेस कर पाएँ इन सबको। तो अब हम चलते हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर और P1 जो package है इसके नाम से हम एक फ़ोल्डर क्रिएट करेंगे, क्योंकि हम मैंने आपको बताया था कि package का जो नाम रखेंगे उसी नाम से आप फोल्डर क्रिएट करेंगे। तो मैं अब आपको फोल्डर क्रिएट करके दिखाता हूँ। ये आप देखो, ये P1 नाम का हमने फोल्डर क्रिएट कर लिया। इस फोल्डर को हम मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। देखो इसके अंदर टेस्ट डॉट क्लास फाइल है और java का एक फाइल है। java का फाइल के अंदर java का सोर्स कोड होता है और इस java का फाइल को जब हम कंपाइल करते हैं तो हमें एक डॉट क्लास फाइल मिलता है, जो कि यह कम इंटरमीडिएट एक कोड होता है, जो कि हमारे लिए रीडेबल नहीं होता है। ये कंपाइलर और जेवीएम इस फाइल को समझता है, ठीक है। तो हमने java का फाइल को कंपाइल करके रखा हुआ है यहाँ पे, तो हमें मिला एक डॉट क्लास फाइल, ठीक है। और ये किसके अंदर है, P1 के अंदर है। तो मैं आपको बताया था कि जब भी हम package बनाते हैं तो package का जो नाम देखते हैं उसी के नाम से हम फोल्डर क्रिएट करते हैं। तो हमने एक फोल्डर क्रिएट कर लिया और यहाँ पे फोल्डर के अंदर java फाइल रखा और उसके बाद इसे कंपाइल करके भी रख लिया। इतना काम ख़त्म हुआ। अब हम एक दूसरा बनाएंगे क्या, क्लास, जिस क्लास का नाम होगा मैन क्लास। हमने यहाँ पे बना लिया, हमने यहाँ पे देखो मैन क्लास बना लिया और इस क्लास को हमने सेव करके रखा है फोल्डर डेस्कटॉप के ऊपर। ये मैन क्लास है, है ना। तो हमने क्या किया, एक मैन क्लास बनाया, ठीक। इस मैन क्लास के अंदर हमने मैन मेथड लिखा java का, जो कि इस मैन मेथड को अंदर हमने P one dot test object new P one dot test. देखो यहाँ पे here accessing class from package using fully qualify name.
यही कंसेप्ट को समझना है, इसी कंसेप्ट को। ये जो है पी वन डॉट टेस्ट हमने लिखा, यहाँ पे इसी को हम बोलते हैं fully qualify name. Fully qualify name का मतलब हुआ package के साथ अगर आप टेस्ट मतलब कि package के अंदर जो क्लासेस हैं उस क्लासेस को अगर आप एक्सेस कर रहे हो और उसका ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो यहाँ उस कॉन्सेप्ट को हम फुली क्वालिफाई नेम बोलते हैं। देखो इस package के अंदर ये पी वन के अंदर टेस्ट क्लास है, है ना, तो हमने यहाँ पे लिखा पी वन डॉट टेस्ट। तो यहाँ पे package के साथ हमने क्या किया, क्लास को एक्सेस कर रहे हैं ना हम, और वो भी कहाँ पे, मेन मेथड के अंदर जावा का, तो इसको हम बोलेंगे फुली क्वालिफाई नेम। उसके बाद ऑब्जेक्ट डॉट शो मेथड को कॉल किया। अब देखो शो मेथड के अंदर हमने क्या लिखा है, प्रोग्रामर, और कंस्ट्रक्टर के अंदर क्या लिखा है, हेलो। तो इस प्रोग्राम को हम क्या करेंगे, ये जो हमारा मेन मेथड का प्रोग्राम है ना, ये मेन प्रोग्राम, इस प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे। तो मैं आपको कंपाइल करके दिखा देता हूँ। हमने प्रोग्राम को कंपाइल किया java c main dot java, यहाँ पे देखो कंपाइल किया। उसके बाद कंपाइल करने के बाद प्रोग्राम को रन किया, जावा मैन। रन करने के बाद आउटपुट आया हेलो और नीचे आउटपुट आया प्रोग्रामर। ये जो हेलो आ रहा है आपका कंस्ट्रक्टर से आ रहा है और प्रोग्रामर जो आ रहा है आपका फंक्शन से आ रहा है। आप यहाँ पे देख भी सकते हो। देखो ये कंस्ट्रक्टर के अंदर हमने लिखा है हेलो और मेथड के अंदर हमने लिखा है प्रोग्रामर। तो इसी टाइप से हम फुली क्वालिफाई नेम अपने प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट करते हैं। ठीक है, अगर package के नाम के साथ अगर आप package के अंदर की क्लासेस को एक्सेस कर रहे हैं तो उस कॉन्सेप्ट को हम फुली क्वालिफाई नेम बोलते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.